हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। यार आज तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे होंगे। तीन चार घंटे के अंदर तो अभी ट्रेलर जो आनी है, ट्रेलर टू जो आनी है सलार का <laughs> बहुत मज़ा आने वाला है लिटरली। इस ट्रेलर टू का हम ना जाने कब से इंतज़ार करके रखे थे, है ना। और इन दिनों तो और भी ज़्यादा एक्साइटमेंट बढ़ गया था ट्रेलर टू के लिए स्पेशली। और पांच पांच लैंग्वेज में आ रही है दोस्त, जैसे ट्रेलर वन आया था बिल्कुल ट्रेलर टू भी आएगा वैसे। ओके, बस देखते हैं कि हिंदी को इस बार पहले छोड़ रहे हैं या फिर पिछली बार की तरह <laughs> फिर से एक्साइटमेंट बढ़ाएंगे, है ना। पिछली बार तो एकदम से तड़पा दिए थे एकदम से, मेरे वीडियो वगैरह आप देखे होंगे जो इंस्टा में मैं छोड़ा हूँ। ओके, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट हो गया था मैं, और आप लोगों का भी वही हालत था। एक्चुअली मुझे भी बहुत सारा comment आ रहा था आप लोगों का, जो कि हिंदी का बाद में छोड़ करके एकदम से तड़पा दिए थे मेकर्स। <laughs> मैं इस बार फिर से रिएक्शन छोड़ूंगा दोस्त। ओके, रिएक्शन तो मैं जरूर वीडियो बनाऊंगा, मतलब जब भी ट्रेलर देखूंगा शूट करके ही देखूंगा। और अगर ये इस बार भी अगर ब्लॉग ऐसा कुछ हुआ, प्रॉब्लम हुआ, यूट्यूब पर नहीं डाल पाऊंगा, तो Instagram पे आप जुड़े रहिएगा, उसमें आपको रिएक्शन मिल जाएगा। ओके गाइस, मैं आपको पूछना चाहता हूँ सुबह सुबह कि क्या लगता है ट्रेलर वन की जो रिकॉर्ड बनी हुई है ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर, वन सिक्सटीन ना, वन सिक्सटीन मिलियन जो ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर जो व्यूज़ कमाया, क्या वो रिकॉर्ड को ट्रेलर टू तोड़ पाएगा? इस बार तो ट्रेलर टू जो है और भी ज़्यादा खतरनाक होने वाला है, मतलब एकदम से पूरा एक्शन पैक्ड होने वाला है, हैं? फाइनल पंच है ये, पूरा पंच है। तो क्या लगता है दोस्त, 160 मिलियन को क्रॉस कर पाएगा या फिर नहीं? और हिंदी का जो रिकॉर्ड बना हुआ है डंकी का, कितना की 57 और 58 मिलियन ना, इतना है समथिंग, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं आ रहा। ओके, तो उसको भी तोड़ पाएगा कि नहीं, ज़रूर comment करिएगा। मेरे ख्याल से हो जाएगा, क्योंकि इसका इंतज़ार बहुत लोग करे हैं, है ना। ट्रेलर वन देख करके तो ट्रेलर टू के लिए और भी ज़्यादा एक्साइटमेंट लोगों के अंदर है। फिर भी मैं आप लोगों का जानना चाहता हूँ, क्या लगता है हो पाएगा या फिर नहीं? अभी तो पिक टाइम है, मूवी रिलीज होना है, हैं? comment करिएगा ज़रूर। और गाइस ट्रेलर टू आ रही है टेन फोर्टी टू ए एम को, बहुत मज़ा आने वाला है लिटरली। अभी चलिए थोड़ा हम एडवांस बुकिंग के बारे में बात करते हैं, दोनों फिल्म के बारे में बात करेंगे जो कि सेकंड की तरफ से आया है, और ये सिर्फ और सिर्फ डे वन का है। ओके, डे वन का है, डंकी का इक्कीस तारीख का और सलार का बाईस तारीख का, मतलब डे वन एडवांस बुकिंग कितना हुआ है अभी तक इंडिया में, उसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे। पहले मैं आपको डंकी का बता देता हूँ, बड़ा ही कमाल का देखने को मिला है, लेकिन जवान और पठान के मुकाबले थोड़ा कम लग रहा है। ओके, जवान और पठान के मुकाबले थोड़ा कम लग रहा है, जहाँ पे तीन दिन पहले से जिस तरह का सुनामी देखने को मिला था पठान में, जवान में, वो अभी तक नहीं हुआ है। धीरे धीरे मोर पकड़ रहा है, लेकिन अच्छा है, बहुत जबरदस्त है। फिर भी मैं आपको बता देना चाहूंगा कि छह हजार चार सौ, ओके, छह हजार चार सौ सोर्स में डंकी का एडवांस बुकिंग चल रहे हैं, और यही कुछ एक लाख पैंतालीस हजार समथिंग टिकट जो है वो सोल्ड आउट कर चुका है। ओके, मैं स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ छोटा सा, आप देख सकते हो। ओके, छह हजार चार सौ सोर्स में एडवांस बुकिंग चल रहे हैं डंकी मूवी का, और एक लाख पैंतालीस हजार से, हाँ पैंतालीस हजार तक में भी, ओके, एक लाख पैंतालीस हजार तक टिकट जो है वो सोल्ड आउट हो चुके हैं, और फोर पॉइंट फोर करोड़, मतलब चार करोड़ चालीस लाख समथिंग इसका जो, अ, बना चुका है इंडिया ग्रॉस कलेक्शन। बड़ा कमाल का देखने को मिला है, जो कि चार करोड़ को पार कर लिया है। ओके, देखते हैं ये रफ्तार कब तक पकड़ती है, क्योंकि 18, 19, 20 और तीन दिन बाकी रह गया, पूरा एकदम से <laughs> जबरदस्त तरीके का अभी बढ़ना चाहिए। ओके, देखते हैं। अभी हम बात करते हैं सलार मूवी का। सलार का तो पांच पांच लैंग्वेज में रिलीज हो रहा है, तो बारीकी से बात करेंगे। हाँ, मैं डंकी का एवरेज टिकट प्राइस बता देता हूँ, काफी ज्यादा है, जो कि अभी 300 के आसपास है। ओके, एवरेज टिकट प्राइस बहुत ज़्यादा है इस बार। डंकी मूवी का जो टिकट प्राइस है थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए एक लाख पैंतालीस हजार टिकट्स में भी चार करोड़ को पार कर लिया है, साढ़े चार करोड़ के आसपास पहुंच गया है, आप देख सकते हो। ओके, क्योंकि टिकट प्राइस ज़्यादा है, होना भी चाहिए यार, अच्छी फिल्म है, टिकट प्राइस होना भी चाहिए। ओके, और हमारे यहाँ पे होता है, हिंदी में होता है थोड़ा, बाकी सारे लैंग्वेज में अभी मैं सलार का बताऊंगा, आप चौंक जाओगे, इतना कम है ना, इतना कम कैसे, आप देखिए। तो सलार का अभी हम बात करते हैं, तो पहले से मैं आपको सलार का पूरा टोटल्स बता देता हूँ, पूरा जितना भी आया है टोटल। जैसे कि तीन हजार दो सौ, तीन हजार दो सौ से थोड़ा ज्यादा शोज में जो है एडवांस बुकिंग चल रहे हैं सलार का, बहुत ही कम है यार। शोज कब ओपन होंगे, कब एडवांस बुकिंग चलेगा, मेकर्स क्या कर रहे हैं पता नहीं। ओके, शायद आज से सब कुछ सेट होगा, आज तो ट्रेलर टू आ रही है, आज से शोज वगैरह बढ़ेंगे और बड़ा नंबर देखने को मिलेगा। तीन हजार दो सौ सत्तर, दो, तीन हजार दो सौ सत्तर शोज में जो है एडवांस बुकिंग चल रहे हैं सलार का, लेकिन तीन हजार शोज में भी एक लाख, मतलब डेढ़ लाख, ओके, एक लाख पचास हजार से भी ज्यादा तक की टिकट जो है वो सोल्ड आउट हो चुके हैं। कमाल है ना, है ना। तीन हजार अगर डंकी के मुकाबले हम देखें तो सलार का टिकट जो है बहुत ज्यादा सोल्ड आउट हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे तीन हजार दो सौ, दो सौ शोज में है, ठीक ना, तीन हजार से ज्यादा शोज में डेढ़ लाख को पार कर लिया है, और वहां पे छह हजार चार सौ शोज में एक लाख पैंतालीस, पैंतालीस हजार समथिंग टिकट सोल्ड आउट हुआ है। तो टिकट सोल्ड आउट के मुकाबले हम देखें तो सलार मूवी काफी अच्छा है, लेकिन इतना काफी नहीं है। ये दोनों फिल्म जित, जिस तरह की जित, जितनी बड़ी फिल्म है और जिस तरह का एक्सपेक्टेशन लोगों का है, जो जो दौर अभी चल रहा है ना, ये ये काफी नहीं है एक्चुअली, और भी ज्यादा होना चाहिए मेरे ख्याल से। ओके, और सलार का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 3.6 करोड़, तीन करोड़ साठ लाख से ज्यादा तक की इसका इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है, क्योंकि एवरेज टिकट प्राइस बहुत ही ज्यादा कम है। मैं अभी आपको डिटेल, डिटेल्स बताऊंगा हर एक लैंग्वेज का, आप देखोगे चौंक जाओगे। जैसे कि तेलुगु लैंग्वेज की अगर बात करें तो 650 शोज में इसका एडवांस बुकिंग चल रहे हैं और तकरीबन 84 के, 84 के तक टिकट जो है वो सोल्ड आउट हो चुके हैं। और अगर हम इंडिया ग्रॉस कलेक्शन की तेलुगु लैंग्वेज की बात करें तो दो करोड़ बीस लाख समथिंग इसका इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है। एवरेज टिकट प्राइस है दो सौ छियासठ, टू सिक्स सिक्स, ये तो ठीक है, ओके। अभी हम बात करते हैं मलयालम लैंग्वेज की। 850 शोज में एडवांस बुकिंग चल रहे हैं, बयालीस हजार से ज्यादा तक के टिकट जो वो सोल्ड आउट हो चुके हैं, तिरसठ लाख, सिक्सटी थ्री लाख समथिंग इसका इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है। एवरेज टिकट प्राइस होता है 136। <laughs> यहाँ पे हो गया ना कांट है, इसलिए मतलब इसका जो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन है कम नंबर दिख रहा है, 136 average average ticket price. Okay, अभी हम बात करते हैं तमिल लैंग्वेज की। तमिल तमिल लैंग्वेज में, तमिल वर्जन में सलार मूवी का 136 शोज में एडवांस बुकिंग चल रहा है। माय गॉड, इतना कम, 136 ओनली। ओके, और 4600 से ज्यादा तक की टिकट जो वो सोल्ड आउट हो चुकी है। टिकट अच्छा सोल्ड आउट हुए हैं 136 शोज में, वो 4000 से ज्यादा तक की टिकट सोल्ड आउट होना बहुत बड़ी बात है। ओके, और इसका हो चुका है चार लाख साठ हजार से ज्यादा तक की, मतलब इसका जो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन बन चुका है तमिल लैंग्वेज का। और एवरेज टिकट प्राइस है और भी ज्यादा कम मेरे भाई, one thirty one one thirty one, एक सौ इकतीस रुपए <laughs> बहुत ही ज्यादा कम। कन्नड़ा लैंग्वेज की अगर बात करें तो 36 शोज में एडवांस बुकिंग चल रहे हैं, ओनली 36, माय गॉड। और टिकट सोल्ड आउट हो चुके हैं, लेकिन कमाल है यार। टिकट सोल्ड आउट की बात करूंगा, 36 शोज में कितना चल रहे, कितने टिकट सोल्ड आउट हो चुके हैं पता है? 3400 से ज्यादा तक की टिकट सोल्ड आउट हो चुके हैं। कहर तो है यार, शोज बढ़ेंगे, नंबर बढ़ेगा, टिकट सोल्ड आउट भी बढ़ेगा। ओके, और अगर हम इंडिया ग्रॉस कलेक्शन की बात करें तो छह लाख पचास हजार से ज्यादा तक की इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है कन्नड़ा लैंग्वेज में, सिर्फ और सिर्फ 36 शोज में। भाई साहब कहर बहुत ज्यादा है, जब शोज बढ़ेंगे ना देखना सुनामी क्या होता है। एवरेज टिकट प्राइस होता है 146, इसका भी बहुत ही ज्यादा कम है, 146, डेढ़ सौ रुपए से भी कम। <laughs> अभी हम बात करते हैं हिंदी लैंग्वेज की। हिंदी लैंग्वेज का अभी 1600 मतलब ये एडवांस बुकिंग चल रहे हैं, 1600 शोज में एडवांस बुकिंग चल रहे हैं और अठारह हजार से ज्यादा तक के टिकट जो वो सोल्ड आउट हो चुके हैं, 18,300 प्लस आप देख सकते हो। ओके, और इसका इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है सात लाख सत्तर हजार से ज्यादा और एवरेज टिकट प्राइस होता है तीन सौ सोलह, तीन सौ, तीन सौ से ऊपर, थ्री हंड्रेड से ऊपर। मतलब तेलुगु और हिंदी का टिकट प्राइस जो है बहुत ही ज्यादा है, बाकी सारे लैंग्वेज का डेढ़ सौ से कम है। किसी किसी जगह पे 136, किसी जगह पे 131, किसी जगह पे 146। <laughs> कमाल है ना। <laughs> इसलिए सलार का डेढ़ लाख को पार कर लिया है ticket sold out day one advance booking के तौर पे, लेकिन फिर भी 3.6 करोड़ है। और डंकी का डेढ़ लाख के अंदर टिकट सोल्ड आउट हो चुके हैं, लेकिन चार करोड़ को पार कर साढ़े चार करोड़ तक पहुंच चुका है, क्योंकि ticket sold out, ticket average ticket price जो है वो डंकी का बहुत ज्यादा है। जितना भी टिकट सोल्ड आउट हुआ है सभी का एवरेज टिकट प्राइस होता है तीन सौ रुपए समथिंग। ओके, तो इसलिए 4.4 करोड़ तक पहुंच गया है। खैर देखते हैं, आज से तो असली सुनामी शुरू हो रहा है। डंकी का भी और तीन दिन बाकी रह गया, उसका भी एकदम से खतरनाक सुनामी देखने को मिलेगा। और सलार का ट्रेलर टू भी आ रहा है और सोर्स भी आज से बढ़ेंगे। ट्रेलर टू छोड़ रहे हैं तो ये जो सोर्स को लेकर के जो सारा प्रॉब्लम था, सॉरी जो सारा प्रॉब्लम था वो सारा प्रॉब्लम तो अभी सॉर्ट आउट हो चुका होगा, तो सोर्स भी बढ़ेंगे, है ना। सलार का सोर्स बढ़ेंगे, टिकट सोल्ड आउट बढ़ेंगे, नंबर भी बढ़ेगा, इंडिया ग्रॉस कलेक्शन भी बढ़ेगा। और डंकी का और तीन दिन बाकी है, कहर तो होगा, क्रेज तो होगा, जो कि तीन दिन के अंदर अभी बहुत ही ज्यादा उसका एडवांस बुकिंग होने वाला है। आपको क्या लगता है मुझे जरूर comment करिएगा, सलार का डे वन कलेक्शन कितना हो पाएगा आपके हिसाब से, आपके हिसाब से कितना हो पाएगा, आपका उम्मीद क्या कहता है, और डंकी का डे वन कलेक्शन कितना हो सकता है, आप मुझे जरूर comment करिएगा। Thanks for watching, have a nice day.